हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विकास। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, अगर आपके पास सैमसंग का फ़ोन है और उसमें आपको देखने को मिल रहा है यहाँ पे Data Warning, यहाँ पे आपको दिख रहा है data warning you have used, यहाँ पे कुछ एमबी लिखी होगी और यहाँ पे डेटा लिखा होगा और आपका नेट नहीं चल रहा या बंद हो जा रहा है। इस प्रॉब्लम को ठीक कैसे करना है आइए जानते हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपके पास ऐसा पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको मिलेगा कनेक्शंस। कनेक्शंस वाले ऑप्शन पे आइए और आपको मिलेगा यहाँ पे डेटा यूजेज। डेटा यूजेज पे आइए और यहाँ पे आपको मिलेगा billing cycle and data warning. ऊपर ऊपर नीचे करके देख लीजिएगा, इस पर टच करिएगा। अब ध्यान दीजिए, अगर आपको एक दिक्कत है जैसे कि आपका सारा नेट ख़त्म हो जाता है और आपको फिर नेट की आवश्यकता पड़ती है, तो यहाँ पे आप एक टाइम लिमिट सेट कर सकते हो। जैसे कि मुझे दो जी बी या डेढ़ जी बी पर डे मिलता है, मैं चाहता हूँ कि एक हज़ार एम बी यूज़ हो, यानी एक हज़ार जी बी। मैं चाहता हूँ कि एक हज़ार एम बी, जिसे एक, एक जी बी भी कहते हैं, उतना यूज़ होए तो ऑटोमेटिक मेरा, मेरे को वार्निंग मिले। तो सेट ऑप्शन पे टच करते हैं। अब यहाँ पे एक जी बी मेरा नेट जब यूज़ हो जाएगा तो मुझे वार्निंग मिलेगी। तो देख सकते हो वार्निंग हट भी गई है। अगर आपको डायरेक्ट हटानी है तो इस पर टच कर दीजिए और वो डायरेक्ट हट जाएगी। शायद आप समझ गए होंगे। और अगर आपको दिक्कत आ रही है तो इसे भी बंद कर दीजिएगा। अगर आपका नेट बंद हो जाता है तो इसको भी ऑफ कर दीजिएगा। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।